पूर्य मुख्यमंत्री उमा भार्ती ने धर्मांतरन को लेकर एक बड़ा बयान दिया है। उमा भार्ती ने कहा धर्मांतरन कराने वालों को मद प्रदेशी नहीं, बलकि हिंदुस्तान से बोरिया विस्तर बांध कर बाहर कर दिया जाएगा। साथी प्रदेश में ओला वरस्टी की वज़े से फसलें खराब होने को लेकर उमा भारती ने कहा प्रदेश में शिवराज की सरकार है जिसे किसानों की चिंता है फसलों का मुआवज़ा सरकार जरूर देगी पूर्य मुख्यमंतरी उमा भारती रानी अवंती बाई के बलीदान दिवस की अवसर पर दिंडौरी पहुची थी जहां उन्होंने पहले तो बलीदान स्थल पर रानी अवंती बाई की समाधी पर श्रधा सुमन अरपित कर उन्हें श्रधानजली दी उसके बाद जनता को बोधित करते हुए कहा कि आने वाले सालों में बलिदान दिवस के अवसर पर पैदल मार्च का आयोजन किया जाएगा जिसमें शहर के सभी युवक युवती शामिल होंगे साथ ही बालपूर में एक करोड लागस से म्यूजिम बनाया जाएगा जिसमें रानी के जीवन से जु करीन बिस्तर बान्ँकर बहर कर दिया जाएगा अफै Lauren रसटी से Pसलों के नुकसान पर कि प्रदेश किसान हीताशी सरकार है चिवराज किसानों के साथ कुछ भी गलत नहीं होने देगा इस कारिकरम में उमा भारती के साथ भाजपा के वरिश नेता एवं कारिकरता मौजूद थे या रजय, look at your dad, हमें इस उमर में ऐसे रहेंगे क्या? फिल्कुल रहेंगे, अगर पापा जैसी सही प्लाणिंग की तो जैसे की? मेरे पापा ने इन्वेस्ट किया एलाइसी के जीवन अक्षे में जो दे रहा है इमेडियेट और गारंटीड अन्यूटी पर हमें तो इस एच तक वेट करना पड़ेगा ना? बिल्कुल ने, हमने तो अभी इन्वेस्ट किया है एलाइसी के न्यूट जीवन शांती में जो हमें देगा डिफर्ड अन्यूटी मतलब कुछ साल बात से रेगूलर इंकम आईसी एलाइसी वो खबरें जो आपके काम की है वो खबरें जो आपके लिए ज़रूरी है हर आम और खास से चुड़े मसले हर मसले का सटीक विशलेश हम करते हैं सट्यका अनवेशा तखल न्यूज आपके ख़रे आप देख रहे हैं तखल न्यूज